हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ गाजर और गोभी के अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके लिए मैंने एक गाजर ले लिया है, उसे अच्छे से छील के धो के और लंबे लंबे स्ट्रिप्स में काट लिया है। आप चाहें तो इसको चौको या गोल भी काट सकते हैं, लेकिन ये ध्यान रहे कि ये पतले कटें, बहुत मोटा नहीं काटिएगा। अब मैंने एक छोटी फूलगोभी ले ली है, उसे भी मैं बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों में, जैसे कि हम अपने घर में फूलगोभी की भुजिया बनाने के लिए हम फूलगोभी को काटते हैं, हम वैसे ही इसको छोटे छोटे टुकड़ों में फूलगोभी को भी काट लेंगे और इसकी डंडी को इससे अलग कर देंगे और बिल्कुल फूल को ही हम अलग छांटेंगे और उसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। अब मैंने पानी गर्म किया, उसमें नमक डाला है और उसको अच्छे से खौला दिया। उस पानी में मैंने इस फूलगोभी को डाल दिया। पाँच मिनट तक इसको मैंने ढक के रख दिया है और उसके बाद मैंने इसको एक छन्नी लगा करके मैंने इसके पानी को अलग कर दिया और फूलगोभी को हम ऊपर निकाल लेंगे। हमारी फूलगोभी थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएगी। इसको मैंने छः घंटे के लिए पंखे की हवा में सुखा देंगे, गाजर को और फूलगोभी को। अब मैंने हरी मिर्ची थी मेरे पास, मैंने उसे भी, क्योंकि मैं इसमें सूखी लाल मिर्च का पाउडर नहीं डाल रही हूँ, मैं हरी मिर्च डाल रही हूँ। मैंने उस मिर्ची को अच्छे से धो के सुखा लिया था, उसको मैंने काट दिया है। और अब मैं इसमें वाइट विनेगर डालूंगी। हम इसे साल भर स्टोर करके रख सकते हैं, ये पकने के बाद ऐसी लगती है। अब मैं इसे अपने इस अचार में जो फूलगोभी और गाजर हमने अच्छे से सुखा लिया है, उसका मॉइस्चर पूरा निकल गया है। अब हम कुछ मसाले लेंगे, जैसे काली मिर्च, मेथी और पीली सरसों। हम इन सारे मसालों को हल्का सा गर्म करेंगे। इसका कलर नहीं चेंज करना है और ना ही हमें भुनना है, हल्का सा हमें गर्म करना है ताकि क्रिस्पी हो जाए। और इसको मिक्सर जार में डाल करके हम इसे बहुत ही फाइन पेस्ट हमें नहीं बनाना है, इसको हम दरदरा कूटेंगे तो ये बहुत ही अच्छा बनता है। हमने अपने सारे मसालों को एक एक करके अच्छे से कूट लिया है। अब मैंने गोभी और गाजर को लिया है, उसमें मैंने मिर्ची डाला है, मसाला डाला है, थोड़ा स्वाद अनुसार नमक डाला है, मैंने सिरके वाली मिर्ची भी इसमें डाली है, स्वाद अनुसार नमक डाला है और मैं इसमें एक छोटे कटोरी में चीनी था, वो मैंने चीनी भी ऐड किया है। अब मैं इसमें कलर के हल्दी डालूंगी और कश्मीरी लाल मिर्च डालूंगी और विनेगर डालूंगी। हमारा अचार बनके बिल्कुल तैयार।